Hello everyone, Pathak's Adda पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज की क्लास और आज हम डिस्कस करेंगे BPSC test series number eight को। इससे पहले हमने टोटल सात टेस्ट सीरीज को डिस्कस कर दिया है, जिसमें लगभग दस सौ पचास क्वेश्चंस का डिस्कशन हो चुका है, जिनमें सारे सब्जेक्ट को कंपाइल किया गया है। तो I think ये आपके एग्जाम पॉइंट्स ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो जिन लोगों ने इस क्लासेस को नहीं देखा, जाके ज़रूर से देखिए, ताकि आपके एग्जाम्स में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? ऑप्शंस है हमारे पास जिन, रत्न, कैवल्य, निर्वाण। फिर आता पांचवा ऑप्शन, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो जैन धर्म में कैवल्य किनको मिला था? तो कैवल्य मिला था भगवान महावीर को। कितने वर्ष की अवस्था में? तो बयालीस वर्ष की अवस्था में भगवान महावीर, जो कि चौबीसवें तीर्थंकर थे, उनको कैवल्य की प्राप्ति हुई। कैवल्य मीन्स महाज्ञान, ठीक है। अब भगवान महावीर की यहाँ पे बात आई तो उनसे रिलेटेड कुछ पॉइंट को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। महावीर का जो जन्म हुआ था वो पाँच सौ बयालीस, सॉरी, पाँच सौ चालीस बीसी ईसा पूर्व में, और उनका जो जन्म स्थान था वो वैशाली के अंदर एक जगह था कुंडा ग्राम, वहीं पे उनका जन्म हुआ था। और उनके पिताजी का नाम क्या था? सिद्धार्थ। सिद्धार्थ, ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सिद्धार्थ था और वो जत्रिका क्षत्रिय क्लेन से आते थे। उनकी माता का नाम क्या था? त्रिशला। त्रिशला जो कि किसकी सिस्टर हुआ करती थी? वैशाली के जो राजा थे चेतक, उनकी सिस्टर हुआ करती थी। और चेतक की जो डॉटर थी छेलना, जिस, जिसकी शादी बिंबिसार, जो कि हर्यक वंश के संस्थापक थे, उनसे की गई थी। तो एक मायने में कह सकते हैं कि भगवान महावीर <clears throat> के जीजाजी थे बिंबिसार, ठीक है। अब भगवान महावीर को जहाँ पे ज्ञान मिला उस जगह के नाम को क्या कहते हैं? तो वो जो जगह था उसका नाम है जम्बिका ग्राम। जम्बिका ग्राम जो कि वैशाली के अंदर है। और किस नदी के किनारे उनको कैवल्य की प्राप्ति हुई थी? तो उस नदी का नाम है रिजु, रिजुपल्लिका नदी, ठीक है। ये भी वैशाली के अंदर ही है। अब भगवान महावीर की जो वाइफ थी उनका क्या नाम था? यशोदा। इससे क्वेश्चन नहीं आता। उनकी डॉटर थी जिसका नाम था अनोजा प्रियदर्शी, और उनका पहला जो शिष्य था जमाली। उनकी जो डॉटर थी अनोजा प्रियदर्शी, जमाली उसका बाद में चल के उसका पति बन गया। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अब चलिए भगवान महावीर से रिलेटेड उनके कुछ नाम हैं जो कि बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक तो उनको केवलीन कहा जाता है, केवलिन, जब उनको कैवल्य की प्राप्ति हुई उसके बाद उनका नाम केवलिन भी उनको कहा गया। फिर उनको जिन्न के नाम से भी जाना जाता है, जितेंद्रिय के नाम से भी जाना जाता है, फिर निर्ग्रंथ भी कहा जाता है, अरहंत भी कहा जाता है, और सबसे फेमस जो नाम था वो क्या था? महावीर। ठीक है, अब जैन धर्म के अंदर तीर्थंकर हुआ करते हैं और हर तीर्थंकर का एक सिंबल होता है, तो उन सिंबल्स को और कुछ इंपॉर्टेंट तीर्थंकर जो हैं उनके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे। तो ये जो भगवान महावीर थे वो चौबीसवें तीर्थंकर थे और इनका सिंबल क्या हुआ करता था? तो इनका सिंबल था लायन। फिर आपको आता तेईसवें तीर्थंकर के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है, तो पार्श्वनाथ जो कि तेईसवें तीर्थंकर थे और नाम से ही लगता है कुछ स्नैक जैसा, सांप जैसा, तो उनका जो सिंबल हुआ करता था सरपेंटाइन। ठीक है, फिर पहले जो तीर्थंकर थे जैन धर्म के अंदर उनका नाम था ऋषभ देव और उनका सिंबल बुल हुआ करता था। और दूसरे तीर्थंकर थे अजीत नाथ जिनका सिंबल हाथी हुआ करता था। और जैन धर्म का जो पहला सरमन दिया था ये भगवान महावीर ने, वो कहाँ पे दिया था? तो वो पावापुरी जो कि नालंदा के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है अभी भी बिहार में, वो दिया था। और वो कितने टोटल स्टूडेंट को दिया था? तो ये टोटल ग्यारह हुआ करते थे। और जैन संघ की स्थापना भी उन्होंने कहाँ पे करी थी? पावापुरी के अंदर। और जैन धर्म के जो प्रिंसिपल किस बुक में लिखे गए हैं, तो वो आपको त्रिरत्न एक बुक होता है उसके अंदर लिखा गया। तो ये बहुत सारी बातों को इस क्वेश्चन के माध्यम से हमने आपको बता दिया। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है, मृदभांड पात्र ओपीसी का नामकरण हुआ था। ऑप्शन है हमारे पास हस्तिनापुर में, फिर आता है अही क्षेत्र में, नोह में, लाल किला में। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। देखिए ओपीसी जिसको हिंदी में मृदभांड पात्र कहेंगे, ओपीसी का फुल फॉर्म क्या होगा? Ochre, ochre coloured pottery culture, coloured pottery culture. ठीक है, और ये पात्र का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन सही जवाब है। और इस जगह को छोड़ के और कुछ जगह पे ये प्राप्त हुआ था मृदभांड पात्र। गंगा का जो दोआब क्षेत्र होता है, मतलब गंगा का जो नदी होता है और उसके बीच में जो वो गैप रहता है, वो बालू वाला जो एरिया होता है उसको दोआब कहते हैं। और कदारी मैदान में पाए जाते हैं इस तरह के पात्र। और इसके जो बेसिकली ये सहारनपुर जो कि उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है उसके अंदर ये पाया गया था। उसमें कुछ जगह है जैसे नासिरपुर, फिर आता है झिंझिना और एक आता है बहादुराबाद। यहाँ पे इस तरह के पात्र पाए गए थे। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन सही है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शिलालेख में कलिंग युद्ध के बाद महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया गया है? ऑप्शन से हमारे पास दूसरे शिलालेख में, चौथे शिलालेख में, छठे शिलालेख में, तेरहवें शिलालेख में और पांचवा जो ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा सात, तेरहवां जो शिलालेख हुआ था उसके बाद अशोक का माइंड में कुछ चेंजिंग आया, बहुत ज़्यादा जब हत्या होगी, लगभग डेढ़ लाख व्यक्तियों की हत्या हो गई थी कलिंग युद्ध में, तो उसके बाद उनके दिमाग में कुछ वो आया, दया की भावना उत्पन्न हुई और उसके बाद वो बौद्ध धर्म को एक्सेप्ट किए। तो ये तेरहवें शिलालेख में इन सभी चीज़ों के बारे में दिया गया है। अब आता है शिलालेख की बात आई तो अशोक की जो टोटल शिलालेख होती होती है वो थर्टी थ्री है, जिसको मैंने अपने हिस्ट्री के एक पहले क्लास में जो कि यूपी पीसीएस के लिए बनाया गया था उसमें डिस्कस किया है, तो जाके एक बार ज़रूर से देखिए ताकि आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन उससे छूटे ना। चलिए यहाँ पे जितने भी शिलालेख हैं उसके बारे में हम बताएंगे। तो दूसरा शिलालेख जो है उसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया है, तो दूसरे शिलालेख में अशोक ने साउथ इंडियन किंग के बारे में, साउथ इंडिया के राजा के बारे में लिखा है, ठीक है। जैसे आपको एग्जाम्पल हो गया चोल साम्राज्य हो गया, फिर आपको पांड्या हो गया, इन सभी के बारे में दूसरे शिलालेख में बताया गया है। फिर आपको आता है चौथा जो शिलालेख है ऑप्शन में, उसको देखेंगे। चौथा जो है वो धम्म के बारे में इस शिलालेख में बताया गया है। फिर छठवां शिलालेख के अंदर लोगों की कैसी स्थिति थी अशोक के शासनकाल में, उस चीज़ के बारे में वर्णन किया गया है। फिर आपको एक आता है <clears throat> पांचवा शिलालेख, सॉरी आठवां शिलालेख, और आठवें शिलालेख शिलालेख में अशोक ने बोध गया की यात्रा की थी, उसके बारे में इसमें दिया गया है। और सबसे बड़ा जो अशोक का शिलालेख है वो कौन सा है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो अशोक का सबसे बड़ा शिलालेख भबरू का शिलालेख है, भबरू भबरू का शिलालेख। और ये कहाँ पे अवस्थित है, ये आपको राजस्थान, राजस्थान के अंदर है। और इसमें किस चीज़ का वर्णन किया गया है, इसमें बौद्ध धर्म के बारे में वर्णन किया गया है। और ये बेलनाकार शिला आकृति का शिलालेख है, एक इकलौता ऐसा शिलालेख है जो बेलनाकार बेलनाकार आकृति का है। तो ये क्लियर हो गया, इस प्रश्न का सही जवाब होगा चौथा प्रश्न ऑप्शन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। एलोरा में दो साल के को काटकर दो साल को काटकर बनाए गए प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण निम्नलिखित में से किस आ, किन के संरक्षण में किया गया था? ऑप्शन थोड़ा सा ये मिसप्रिंट है, किन के संरक्षण में किया गया था? ऑप्शन से हमारे पास चोल चोल, फिर आता है कदम्ब, फिर आता है पल्लव, फिर आता है राष्ट्रकूटा। और पांचवा ऑप्शन जो कि सभी के लिए कॉमन है, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा राष्ट्रकूट के एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था नरेश कृष्ण।
जिनका नाम था नरेश कृष्ण प्रथम, और ये 760 से लेके तिरपन के आसपास में थे और इन्होंने ही उसमें कैलाश मंदिर की स्थापना कराई थी, ठीक है, एलोरा के अंदर। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर। अब ऑप्शन के बारे में देखेंगे। चोल साम्राज्य के सबसे फेमस जो किंग थे, उन्होंने एक गंगई कोंडा चोलापुरम नामक शहर बसाया था, जिसको किसने बसाया था? तो ये शहर बसाया गया था आपको राजेंद्र चोला वन के द्वारा, राजेंद्र चोला वन के द्वारा, जो कि राजा राजा चोला के पुत्र हुआ करते थे, ठीक है। फिर पल्लव डायनेस्टी, पल्लवा जो डायनेस्टी था उसके <clears throat> टाइम में किस टाइप के टेंपल का फॉर्मेशन हुआ था? तो रॉक कट टेंपल जो कि महाबलीपुरम के अंदर है, उस वक्त में उसका फॉर्मेशन कराए थे। और पल्लवा डायनेस्टी का कैपिटल कहाँ पे हुआ करता था? कांचीपुरम, कांची कांचीपुरम, और जहाँ की साड़ी बहुत फेमस होती है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न आता है हमारा, सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में मुगलों द्वारा बंगाल में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने, आज व्यापार करने के लिए फैक्ट्री बनाने का निर्माण करने की अनुमति दी गई थी? यहाँ भी मिसप्रिंट हो गया था। तो इसका जो ऑप्शन है कोलकाता, कासिम बाजार, फिर आता सिंगूर, बर्दवान, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। इस प्रश्न का सही जवाब होगा कासिम बाजार में मुगलों के द्वारा अंग्रेजों को अधिकार दिया गया था सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में फैक्ट्री बनाने के लिए। अब सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में मुगल के शासक कौन हुआ करते थे सम्राट? तो शाह जहां हुआ करते हैं थे। उनके बारे में कुछ देखते हैं। उनको उस टाइम में आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट भारत के अंदर सबसे ज़्यादा हुआ था और उन्होंने क्या-क्या बनवाया था? तो लाल किला, ताजमहल को तो सभी जानते हैं। फिर उन्होंने जामा मस्जिद बनवाया था, जामा मॉस्क, ये दिल्ली के अंदर भी है और एक आगरा के अंदर भी है। दोनों जगह के जामा मस्जिद को शाहजहाँ के द्वारा बनाया गया था। फिर आगरा जो फोर्ट है उसको भी शाहजहाँ के द्वारा बनाया गया था। एक मोती मस्जिद है आगरा के अंदर जिसको शाहजहाँ ने बनवाया था। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, बेरोजगारों के सहायतार्थ दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? ऑप्शंस हैं हमारे पास बलबन ने, फिर आता अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो ये जो रोजगार कार्यालय खोला गया था उस वक्त में फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के कज़न हुआ करते थे। और फिरोज शाह तुगलक ने दो शहर बसाया था, कौन सा कौन सा? एक तो जौनपुर, जो कि अपने भाई जौना खां, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक का दूसरा नाम था, पहला नाम था उनके नाम पर, और एक उनकी जो भाभी हुआ करती थी जो कि बाद में उनकी बीबी बन गई, उनका नाम था हिसार, और हिसार के नाम पे उन्होंने एक शहर बसाया हिसार, जो कि आज के हरियाणा के अंदर में है। और फिरोज शाह तुगलक को भारत के अंदर ब्रिटिशर्स ने क्या कहा था कि ये फादर ऑफ सिंचाई परियोजना के जो जनक कहलाते हैं भारत के अंदर, वो ब्रिटिश के द्वारा इनको कहा गया था। फिर आता इन्होंने जजिया कर भी ब्राह्मणों के ऊपर लगाया था, तो हिंदू के लिए थोड़े से सख्त हुआ करते थे। फिर आपको ऑप्शन में दे रखा है मोहम्मद बिन तुगलक, ये इतिहास में सबसे पढ़े लिखे शासकों में से एक है। इनको लगभग मोस्टली सब्जेक्ट का नॉलेज था, जैसे एस्ट्रोलॉजी हो गया, फिर एस्ट्रोनॉमी हो गया, फिर अरबी फारसी जितने भी चीज़ होते हैं, साइंस हो गए, मैथ्स हो गए, सबके नॉलेज थे। सबसे पढ़ा लिखा शासक में से एक था। और इन्हीं के टाइम में कौन आया था? इब्न बतूता, जो कि मोरक्को के ट्रैवलर थे, वो इंडिया के अंदर आए थे। और ये तुगलक डायनेस्टी के बारे में रेहला उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसमें तुगलक डायनेस्टी के बारे में जिक्र किया गया था। फिर आपको आता है तुगलक के बारे में एक चीज़ और जो कि क्वेश्चन में पूछा जा, एग्जाम में पूछा जाता है, तुगलक डायनेस्टी जो कि दिल्ली सल्तनत के अंदर सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग डायनेस्टी है। फिर आता है आपको अलाउद्दीन खिलजी। खिलजी के बारे में देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी को दूसरा सिकंदर भी कहा जाता था। ये किसके द्वारा कहा गया था? तो अमीर खुसरो के द्वारा, जिनको तोतिए हिंद भी कहा जाता है। फिर आपको आता है अलाउद्दीन खिलजी परमानेंट आर्मी का एस्टेब्लिशमेंट कराए थे। उन्होंने एक मार्केट सिस्टम को रेगुलेट किया था और ख़ुद से प्राइस को फिक्स करते थे, जिसके अंतर्गत वहाँ के व्यापारी मार्केट में अपने सामानों को बेचा करते थे। इस सिस्टम का क्या नाम था? तो उस व्यवस्था का नाम था सहाना ए मंडी, ठीक है। फिर इन्होंने हिंदू के खिलाफ जजिया टैक्स और फिर हज टैक्स या हाउस टैक्स भी लेना प्रारंभ करा था। रामेश्वरम में इन्होंने एक मॉस्क का निर्माण कराया था। फिर रेवेन्यू जो कलेक्शन होता था तुगलक के, सॉरी खिलजी के टाइम में, वो कैश के रूप में लिया जाता था और ब्लैक मार्केटिंग को खिलजी ने बंद करवाया था और फिक्स प्राइस था नेसेसरी कमोडिटी, जो कि जो भी ज़रूरत की चीज़ें हुआ करती थी उसके ऊपर खिलजी ने प्राइस को फिक्स कर दिया था उस वक्त में। फिर बाद में अलाउद्दीन खिलजी ने ब्लड एंड आयरन पॉलिसी को अपनाया था, जो कि बलबन के द्वारा लाया गया था सबसे पहले। बलबन जो कि अभी अभी हमने बताया कि इन्होंने ब्लड और आयरन पॉलिसी लाया था, जो कि BPSC में क्वेश्चन भी पूछा गया था। फिर बलबन ने एक चालीसा हुआ करता था जो कि इल्तुतमिश ने बनवाया था, लगभग चालीस लोगों का एक संघ हुआ करता था, जिसको क्या कहते थे? तुर्कान, तुर्कान ए चहलगनी। इसका क्या कर दिया? डिफॉर्म कर दिया, इस, इस चालीसा को तोड़ दिया बलबन ने। तो ये क्लियर हो गया बलबन के बारे में।
अब अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला जो प्रश्न है हमारा, थियोसॉफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहाँ अपना मुख्य कार्यालय स्थापित किया था? तो थियोसॉफिकल सोसाइटी का जो हेड क्वार्टर था पूरे वर्ल्ड लेवल पे, वो आपको कहाँ पे था? तो वो न्यूयॉर्क, जो कि अमेरिका के अंदर है, वहाँ पे था। और थियोसॉफिकल सोसाइटी का एस्टैब्लिशमेंट किसके द्वारा किया गया था? मैडम एच पी ब्लावेत्स्की और एक थे कर्नल एच एस ओलकोट के द्वारा इस थियोसॉफिकल सोसाइटी को बनाया गया था। और ये न्यूयॉर्क के अंदर कब एस्टैब्लिश्ड हुआ था? तो ये आपको अठारह सौ उनासी में, और ये इंडिया के अंदर उदियार, उदियार एक जगह था, <clears throat> ये हुआ अठारह सौ बिरासी में इंडिया के अंदर, जो कि एक चेन्नई में पड़ता है, वहाँ पे एस्टैब्लिश्ड किया गया। तो ये ऑप्शन, ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में सत्य कथन का चयन करें। ऑप्शन है हमारे पास, यह एक स्वतः स्फूर्त आंदोलन था, ये सही है। फिर आपको आता इसमें होगा सत्य नहीं, असत्य कथन को ढूंढना है, ठीक है। तो पहला जो था ये भारत छोड़ो आंदोलन, जो कि 1942 में लाया गया था, जिसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, और ये स्वतः स्फूर्त आंदोलन था। फिर आपको नेक्स्ट ऑप्शन है, इसी आंदोलन में गांधी जी द्वारा करो या मरो का नारा दिया गया था, ये भी बिल्कुल सही है। फिर आपको आता नेक्स्ट ऑप्शन, यह पूर्णतः अहिंसक आंदोलन नहीं, ये अहिंसक आंदोलन नहीं था, तो इसका जो ऑप्शन थ्री है वो सही हो जाएगा। चौथा ऑप्शन को देखेंगे, इस आंदोलन के दौरान युवा नेताओं द्वारा भूमिगत गतिविधियां संपन्न की गई, ये भी सही ऑप्शन है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपको option number three. Next question को देखेंगे, नील की खेती करने वालों के विरुद्ध विद्रोह को प्रदूषित प्रदर्शित ये होगा, सॉरी प्रदर्शित विद्रोह को प्रदर्शित करने वाले नाटक नील दर्पण के लेखक कौन थे? ऑप्शन से हमारे पास दीन बंधु, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, नवीन नवीन चंद्र सेन। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा फर्स्ट ऑप्शन, दीन बंधु मित्र के द्वारा नील दर्पण नाटक लिखा गया था। रविन्द्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि मिली थी, जो कि उन्होंने जलियांवाला बाग जो मैस्करी हुआ था 1999 में, उसके बाद उन्होंने उस उपाधि को लौटा दिया था। रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए गीतांजलि के लिए नोबेल प्राइज़ मिला था। वो पहले एशियाई या नॉन यूरोपियन थे जिनको नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया था। रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे सत्येंद्र नाथ टैगोर, जो कि भारत के अंदर सबसे पहले इंडियन सिविल सर्विस को क्रैक किया था। पहले भारतीय थे जिन्होंने आईएएस का एग्ज़ाम क्रैक किया था उस वक्त में। तो ये भी क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे।
अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रशासनिक परिणाम शक्ति का अंतरण था। ऑप्शन है हमारे पास ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश सम्राट को, फिर आता आपको ब्रिटिश सम्राट से ईस्ट इंडिया कंपनी को, तो ये तो गलत ही हो गया। उस वक्त में ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल चलता था अठारह सौ सत्तावन से पहले, तो दूसरा ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट देखेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी से गवर्नर जनरल को, नहीं, अठारह सौ सत्तावन के बाद वाइसराय का पोस्ट बनाया गया था और सबसे पहले वाइसराय बने थे लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, ये भी ऑप्शन नहीं हुआ। नेक्स्ट देखेंगे ब्रिटिश सम्राट से निदेशक मंडल को, तो ये भी नहीं होगा। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर आ, वो पावर था कि वो इंडिया को रेगुलेट रूल करे, और फिर बाद में अठारह सौ सत्तावन के बाद ये पावर क्राउन को चला गया, ब्रिटिश सम्राट को चला गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, अंग्रेज ने भारत में रेलवे किस उद्देश्य से शुरू की थी? ऑप्शन है हमारे पास भारत में भारी उद्योग को आगे बढ़ाने के लिए, दूसरा ऑप्शन है ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए, तीसरा ऑप्शन है दुर्भिक्ष की स्थिति में खाद्यान्न पहुंचाने के लिए, चौथा ऑप्शन है ताकि भारतीय देश में मुख्य रूप से घुस सकें, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो ये रेलवे से जो इंडिया के अंदर डेवलप किया गया था, किसके वक्त में डेवलप किया गया था? तो ये आपको ये प्रस्ताव लाया गया था किसके द्वारा? <clears throat> ये प्रस्ताव लाया गया था आपको लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। कब? अठारह सौ अठारह सौ समथिंग में इसको शुरू करने का प्रस्ताव लाया गया था। और रेलवे जो डेवलप हुआ भारत के अंदर सोलह सौ तिरपन में, और वो दिन कौन था? सोलह अप्रैल को, ठीक है, अठारह सौ तिरपन में, सॉरी, अठारह सौ सोलह अप्रैल के दिन स्टार्ट किया गया था। और ये जो पहला ट्रेन चला था पैसेंजर वाला, वो कहाँ से कहाँ के बीच में चला था? ये आपको चला था बॉम्बे, बॉम्बे से लेकर थाने के बीच में, जिसकी डिस्टेंस कितनी थी? थर्टी फोर किलोमीटर। और उस ट्रेन का क्या नाम था? तो उस ट्रेन का नाम था फेरी क्वीन, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो उस वक्त में ये ब्रिटिश रेलवे का एस्टेब्लिशमेंट क्यों किया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए ये शुरू किया गया था। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, डलहौजी के बारे में देखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ब्रिटिश का वह गवर्नर जनरल कौन है जिसने भारत में डाक टिकट शुरू किए थे? ऑप्शन है हमारे पास लॉर्ड डलहौजी, फिर आता है लॉर्ड ऑकलैंड, लॉर्ड कैनिंग, फिर लॉर्ड विलियम बेंटिक। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो बेंटिक के टाइम में क्या हुआ था? सती प्रथा का एबॉल्यूशन करने के लिए बहुत सारे रूल्स लाए गए थे, रेगुलेशन। फिर आपको उसी वक्त में मेकाले के द्वारा इंडिया के अंदर इंग्लिश एजुकेशन लाया गया था, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक तो नहीं होगा। फिर देखेंगे कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग जो हुआ करते थे वो भारत के पहले वाइसराय हुआ करते थे, जो कि अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के बाद उनको वाइसराय बनाया गया था। फिर आपको होता है लॉर्ड ऑकलैंड। लॉर्ड ऑकलैंड के ऑकलैंड के बारे में देखते हैं। शेरशाह ने एक रोड बनवाया था जिसको क्या कहा था उन्होंने? सड़क ए आजम, जिसको आज का जीटी रोड कहते हैं, जीटी रोड कहते हैं। और इसी सड़क ए आजम का दूसरा नाम था बादशाही सड़क, ये शेरशाह के द्वारा बनाया गया था। बाद में जीटी रोड इसका नाम किसके द्वारा बदला गया था? तो लॉर्ड ऑकलैंड के द्वारा, ठीक है। तो ये भी प्रश्न का ऑप्शन सही जवाब नहीं है। अगला जो ऑप्शन नंबर वन है इस प्रश्न का सही जवाब है। डाक शुरू किया था लॉर्ड डलहौजी ने। अब डलहौजी के बारे में और चीज़ें देखते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। उनका जो कार्यकाल होता था वो किस टाइम में था? 1848 से छप्पन के बीच में। और इन्होंने एबोलिशन ऑफ टाइटल जो है वो डलहौजी के द्वारा टाइटल किसी नाम के पीछे जो लगता है उसको हटा दिया गया था। फिर पेंशन देना बंद कर दिए गए थे। फिर आपको विधवा पुनर्विवाह का बिल डलहौजी के टाइम में पास किया गया था। फिर अगला चीज़ देखते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जिसको गोद हड़प की नीति कहते हैं, ये डलहौजी के द्वारा ही लाया गया था। कब लाया गया था? अठारह सौ उनचास के टाइम में और 1848 में। और सबसे पहला जो इसका शिकार हुआ था वो कौन हुआ था? सतारा। सतारा इसको कब वो अपने अंदर मिला लिया था? अठारह सौ अठारह सौ अड़तालीस में। फिर आपको सतारा के बाद जैतपुर और एक था संबलपुर जो कि उड़ीसा के अंदर है, उसको अठारह सौ उनचास में, अठारह सौ उनचास में जैतपुर और संबलपुर को अपने ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। फिर आपको एक जगह था बागपत, बागहाट 1850 में उसको भी अपने अंदर शामिल कर लिया। बागहाट 1850 में ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। फिर उदयपुर को, उदयपुर को अठारह सौ बावन ईस्वी में अपने अंदर मिलाया। फिर झांसी की बारी आ गई। झांसी को उन्होंने अठारह सौ तिरपन ईस्वी में ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। फिर नागपुर, नागपुर को उन्होंने अठारह सौ चौवन में ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया। <clears throat> और देखते हैं 1848 से उनचास के बीच में डलहौजी, 1848 से उनचास के बीच में इन्होंने पंजाब के ऊपर अधिग्रहण कर लिया। किस वार के अंदर? तो ये हुआ था आपको एंग्लो सिख वार। कब हुआ था? 1848 से उनचास के बीच में, और उन्होंने पूरे पंजाब को अपने अंदर कर लिया। फिर आता है एंग्लो वर्मा वार, जो कि अठारह सौ बावन में लड़ा गया था। अठारह सौ बावन में एंग्लो बर्मीज वार, और ये भी लीडर इसके डलहौजी ही हुआ करते थे, उन्होंने बर्मा को भी अपने अंदर मिला लिया। फिर बेरार का अधिग्रहण इन्होंने अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, अठारह सौ तिरपन में बेरार का अधिग्रहण किया और सबसे लास्ट में आपको अवध का अधिग्रहण किया था अठारह सौ छप्पन में, ठीक है, छप्पन में। उसके बाद तो ये चले ही गए थे। और अवध को किस ग्राउंड पे इन्होंने अपने साम्राज्य में मिलाया था, तो आ, माल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के कारण। अठारह सौ तिरपन में इन्होंने रेलवे को स्टार्ट करा था। इन्हीं के टाइम पीरियड में भारत के अंदर रेलवे का जो सिस्टम था वो शुरू हुआ था, पहली ट्रेन चली थी। फिर अठारह सौ तिरपन में ही इन्होंने टेलीग्राफ सिस्टम का एस्टेब्लिशमेंट किया। फिर जीटी रोड के ऊपर भी काम इन्होंने शुरू कराया था और बंदरगाहों का निर्माण कराने के लिए इन्होंने बात रखी थी। कहाँ पे? एक था आपको कराची जो कि आज का पाकिस्तान है, और बम्बई हो गया, और एक कलकत्ता हो गया। तो ये सारे चीज़ इस प्रश्न के माध्यम से हम जान लिए। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। ऑप्शन है हमारे पास पतंजलि, योगी गोरखनाथ, स्वामी रामदेव, शंकराचार्य। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन, योग दर्शन पतंजलि के द्वारा लाया गया था। और पतंजलि किसके समकालीन थे, किसके राज्य के अंदर हुआ करते थे? तो पुष्य शुंग डायनेस्टी के जो फाउंडर थे पुष्यमित्र शुंग, उन्हीं के साम्राज्य में पतंजलि जी हुआ करते थे। तो ये भी क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। ऑप्शन से हमारे पास श्रेष्ठ, विद्वान, पुरोहित, फिर आता है योद्धा। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अब आर्य के बारे में और देखते हैं। <clears throat> आर्य को महाकुल के नाम से भी जाना जाता है। फिर इनको दूसरे शब्द में कह सकते हैं कुलीन। कुलीन हिंदी मुझे नहीं लिखने आती है, गलत हो जाए तो माफ़ कीजिएगा। फिर सभ्य, आर्य को सभ्य भी कहा गया है, सज्जन, सज्जन भी कहा गया है, और साधु, आर्य साधु भी हुआ करते थे, साधु के नाम से जाने जाते थे, और श्रेष्ठ। तो श्रेष्ठ इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। सूर्य मंदिर स्थापित है। ऑप्शन से हमारे पास पुरी में, फिर आता है खजुराहो में, कोणार्क में और गया में। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका जो सही जवाब होगा कोणार्क के अंदर सूर्य मंदिर स्थापित है। और ये किसके द्वारा बनाया गया था? तो एक गंग वंश के राजा हुआ करते थे जिनका नाम था नृसिंह, नृसिंह देव। इन्हीं इन्हीं के द्वारा शुंग ये कोणार्क टेंपल को, सन टेंपल को बनाया गया था। इसके आर्किटेक्चर कौन हुआ करते थे? तो विशु महाराणा। ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं स्वयं किसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? ऑप्शन है हमारे पास बिंबिसार, फिर आता है अजातशत्रु, उदयन, नागदशक, फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका जो सही जवाब होगा उदयन, जिन्होंने किसकी हत्या की थी? उदयन किसका पुत्र हुआ करता था? तो अजात शत्रु की हत्या करी थी उदयन ने। उदयन ने ही पाटलिपुत्रा को मगध साम्राज्य का कैपिटल बनाया था और ये हर्यक डायनेस्टी से हुआ करते थे। अजात शत्रु ने किसकी हत्या की थी? उनके पिता होते थे बिंबिसार, जो कि चेतक राजा थे। उनकी बीवी थी चलना, बेटी थी जिससे उनकी शादी हुई थी और ये भगवान महावीर के रिलेटिव होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। चीनी यात्री संग यून ने भारत यात्रा की थी। ऑप्शन से हमारे पास 515 ईस्वी से 520 ईस्वी के बीच में, 525 से पाँच सौ उनतीस ईस्वी के बीच में, 545 से पाँच सौ बावन ईस्वी के बीच में, पाँच सौ बिरानवे से संतानवे ईस्वी के बीच में, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन। ये चीनी यात्री जो थे सुंग यून, ये किसके टाइम पीरियड में भारत आए थे? तो उस वक्त में हुन के शासनकाल के टाइम में ये भारत आए थे और इन्होंने गांधार वंश के बारे में लिखा था कुछ बातें। तो ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित है। ऑप्शन है हमारे पास समाज व्यवस्था में, कानून से, अर्थशास्त्र से, राज्य कार्य पद्धति से। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो, मनुस्मृति में कानून व्यवस्था से रिलेटेड बातें की गई है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। अमृतसर की घटना जो कि जलियांवाला बाग का जो कांड हुआ था वो कब हुआ था आपको? उन्नीस अबे दो हज़ार उन्नीस ओ सॉरी उन्नीस सौ उन्नीस में कब हुआ था? तेरह अप्रैल को। तो ये हो गया। चौरी चौरा कब हुआ था? 1917 में। चंपारण, अबे सारे के सारे गलत मैं कर रहा हूँ, रुक जाइए दो मिनट। अमृतसर वाला इंसिडेंट जलियांवाला बाग 1919 में हुआ था।
फिर आपको आता है चौरी चौरा। चौरी चौरा कब हुआ था? पाँच जुलाई 1922 में। फिर चंपारण हुआ था 1917 में। और भोपाल विद्रोह कब हुआ था? तो भोपाल विद्रोह हुआ था आपको केरला के अंदर, ये हुआ था 1921 में। तो सबसे पहले कौन चीज़ हो गया उसको देखेंगे। तो सबसे पहले इस ऑप्शन में हुआ था चंपारण। तो तीसरा ऑप्शन किसमें है पहले? तो पहला दूसरा तो नहीं हुआ, फिर तीसरा, तीसरा के बाद कौन होगा? 1917 के बाद आपको 19 वाला इंसिडेंट, तीन के बाद एक हो जाएगा और एक के बाद चार हो जाएगा। तो इसका जो ऑप्शन नंबर थ्री है वो सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन था। ऑप्शन है हमारे पास असहयोग आंदोलन, जो कि 1920 में स्टार्ट किया गया था और चौरी चौरा के इंसिडेंट के बाद समाप्त कर दिया गया था, और यही महात्मा गांधी का पहला जन आंदोलन हुआ करता था। तो ऑप्शन वन इसका सही जवाब है। नमक आंदोलन, ये नमक सत्याग्रह 1930 ईस्वी में साबरमती से डांडी के लिए चले थे। बारह मार्च से पाँच अप्रैल तक इन्होंने यात्रा करी थी, टोटल अठहत्तर व्यक्ति मिलकर। फिर भारत छोड़ो आंदोलन 1942, जिसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। नील आंदोलन जो कि अठारह सौ अंठावन उनसठ ईस्वी के आसपास में सबसे पहला वाला हुआ था, और नील से रिलेटेड ही आंदोलन ये चंपारण मूवमेंट भी था जो कि 1917 में हुआ था, और इसमें गांधी जी को राजकुमार शुक्ला ने इनवाइट किया था। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, आगरा शहर की स्थापना की थी। ऑप्शन है बहलोल लोदी, जो कि लोदी वंश के फाउंडर हुआ करते थे, तो ये नहीं होगा। फिर आता फिरोज तुगलक, इसके बारे में बहुत चीज़ बताएँ, ये तुगलक डायनेस्टी से बिलोंग करते थे और इन्होंने दो शहर बसाया था, एक जौनपुर एक हिसार। फिर आता है खिज्र खां, इन्होंने भी नहीं करा था। आगरा को बसाया था सिकंदर लोदी ने। सिकंदर लोदी एग्रीकल्चर और ट्रेड को बढ़ावा दिया था अपने टाइम पीरियड में, और ये दिल्ली दिल्ली सल्तनत का सबसे कमज़ोर शासक कहलाता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान जिस धर्म की महिमा है वह है। अभी अभी हमने जैन धर्म का डिस्कस किया था, तो त्रिरत्न जैन धर्म से रिलेटेड है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी वह थी। ऑप्शन है हमारे पास बांदेल, चिनसुरा, हुगली, श्रीरामपुर। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा पोर्टुगीज का जो वो था फैक्ट्री, वो हुगली के अंदर था।
नेक्स्ट आएगा question, British House of Commons का चुनाव जिस प्रथम भारतीय ने लड़ा था वह थे। ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी, फिर आता है गोपाल कृष्ण गोखले जो कि गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु हुआ करते थे, फिरोज शाह मेहता, इन्होंने एक एस्टेब्लिशमेंट करा था लंदन के अंदर एक हॉस्टल, जो कि आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फिर डब्ल्यू सी बैनर्जी, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी में जो इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था और पहले अध्यक्ष हुआ करते थे। फिर इसका जो राइट आंसर होगा दादा भाई नौरोजी, जो कि पहले पार्सियन अध्यक्ष बने थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ छियासी में, और ये सेशन कहाँ हुआ था? कलकत्ता के अंदर। दादा भाई नौरोजी कब तक हाउस ऑफ कॉमन्स कॉमन्स के मेंबर रहे थे इंग्लैंड के अंदर? तो ये आपको अठारह सौ बिरानवे से लेकर अठारह सौ बिरानवे से लेकर पंचानवे के बीच में वहाँ पे सांसद रहे थे और इनकी जो पार्टी थी वो लिबरल पार्टी थी। इन्होंने एक बुक लिखा है poverty and un British rule in India. अगले क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक था? ऑप्शन है नागार्जुन, तुकाराम, फिर आता है त्यागराज, वल्लभाचार्य। तो इसका जो राइट आंसर होगा प्रस्तावक इसमें से कोई नहीं था। इसके जो प्रस्तावक हुआ करते थे, भक्ति आंदोलन जो कि साउथ से स्टार्ट हुआ था और बाद में चलकर पूरे इंडिया और जो साउथ ईस्ट एशिया है उनमें छा गया था। तो ये स्टार्ट किया गया था आपको नारद, अलवर, नयनार आदि शंकराचार्य इसके मुख्य लीडर हुआ करते थे। और शैव संत अपार जो थे वो इसी वक्त में पल्लव राजा महेंद्र वर्मन को शैव धर्म अपनाने के लिए प्रेरित किया था। इनसे ही रिलेटेड कबीर भी हैं, भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड रैदास हैं, फिर आपको गुरु नानक हो गए, फिर महावल्लभाचार्य हो गए, तुलसीदास हो गए, ये सारे के सारे भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा पांचवा ऑप्शन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? ऑप्शन है हमारे पास लघु नाभिकीय रिएक्टर, डायनामो, फिर थर्मोपाइल, सौर सेल, पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सौर्य सेल, चौथा ऑप्शन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक क्या हो जाता है? जब इम्प्योरिटीज आता है किसी भी द्रव लिक्विड के अंदर तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो बढ़ जाता है। तो ऑप्शन वन इसका सही जवाब होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, एक्रिलिक है, एक्रिलिक, एक्रिलिक क्या है? तो एक्रिलिक एक इसका जो फॉर्म केमिकल नेम होता है एक्राइलोनाइट्राइल, एक्राइलो नाइट्राइल। और ये किससे बनता है? तो ये रेसिन से बनता है, ये रेसिन से बनता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, यूरेनियम के रेडियो एक्टिव विघटन के फलस्वरूप अंततः क्या बनाया बन अब जाता है? ऑप्शन है हमारे पास रेडियम, थोरियम, पोलोनियम, सीसा। तो यूरेनियम का जब विघटन होता है तो वो सीसे में कन्वर्ट हो जाता है, पीबी जिसका सिंबल होता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर। और ये यूरेनियम जो है न्यूक्लियर रिएक्टर का ईंधन के रूप में वर्क करता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, बड़े नगरों में वायु प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन से हमारे पास वाहनों का धुआं, धुआं, तो ये ऑप्शन सही है। निलंबित कण, ये भी होगा। जीवाश्म ईंधन का दहन, ये भी होगा। तापीय विद्युत संयंत्र, ये भी होगा। तो चारों के चारों ऑप्शन सही हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा उपर्युक्त में से सभी। फिर अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, डेटोल में मौजूद पूरी, ये गलत हो गया, प्रतिरोधी यौगिक है। The antiseptic compound present in Dettol is, Dettol के अंदर कौन सा एंटीसेप्टिक प्रेजेंट होता है? ऑप्शन है आयोडीन, तो नहीं, आयोडीन तो नॉन मेटल है भैया, ठीक है। और फिर इसका भी यूज़ एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है, बट इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, अनलोरोक्सिनॉल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? ऑप्शन है एसी एंजाइम, आइसो एंजाइम, फिर आता है आपको, ये यहाँ पे गलती हो गया, इंग्लिश वाले से जाइए, आइसो एंजाइम, फिर हेलो एंजाइम, हेलो एंजाइम ऐसे लिखेंगे, कुछ टाइप राइटिंग्स हो गई है, मिस्टेक हो गई है। फिर आता है एपो एंजाइम, एपो एंजाइम। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री, एपो एंजाइम। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, ऑस्टियोसाइट पाए जाते हैं। देखिए ऑस्टियोलॉजी, ऑस्टियोलॉजी ये किस चीज़ से रिलेटेड है? हड्डी से, हड्डी को अस्थि भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर वन सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मानव शरीर में रक्त की आप अपर्याप्त आपूर्ति को कहते हैं। इस्केमिया पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन है हाइपरीमिया, फिर हेमियो हेमीस्टेसिस, फिर हेमोटेस। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जब ब्लड का लेवल शरीर के अंदर घट जाता है तो उसको क्या कहते हैं? इस्चीमिया। इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर वन सही है। हाइपरेमिया में क्या होता है, जब ब्लड का अमाउंट बढ़ जाता है तो उसको हाइपरमिया बोलेंगे। हेमोस्टेसिस किसको बोलेंगे? इसका स्पेलिंग यहाँ पे गलत है, हेमोस्टेसिस। हेमोस्टेसिस में क्या होता है, जब लिक्विड ब्लड तो लिक्विड होता है, वो धीरे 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 हल्का ठोस होने लगता है, मीन्स उसका जो कोagulation प्रॉपर्टी है वो बढ़ जाता है, कोagulate होने लगता है, तो इस प्रोसेस को बोलेंगे हेमोस्टेसिस। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे।
दुग्धजनक हार्मोन का स्राव कहाँ पर होता है? ऑप्शन है स्तन ग्रंथि, प्लेसेंटा, अंडाशय, पीयूष। फिर पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा, सेक्रेशन, मिल्क का जो सेक्रेशन होता है वो आपको मैमरी ग्लैंड से होता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द क्या है? तो गर्भाशय को यूटरस कहते हैं। देखिए यहाँ पे इंग्लिश ही हो गया, इंग्लिश वाले के लिए तो बहुत ईजी प्रश्न है। फिर आपको आगे देखेंगे। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा पशु रुधिरहारी है? मन, मतलब ब्लड के ऊपर वो फीड करता है, डिपेंड करता है। ऑप्शन है हमारे पास फल मक्खी, घरेलू मक्खी, ये तो फल के रस पे होते हैं, मच्छर, घोंघा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री, मॉस्किटो ही ब्लड को फीड करता है, पीता है, जिसके कारण वो अपने लाइफ में आगे ग्रोथ करता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है दुग्ध शर्करा है लैक्टोज, माल्टोज, गैलेक्टोज, सुक्रोज। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा lactose, option number one, lactose. Next question को देखेंगे। अगला प्रश्न है जापान की उन्नीस सौ तिरपन में होने वाली मिनीमाटा कन्वेंशन, मिनीमाटा कन्वेंशन कब हुआ था? 1953 में जापान के अंदर उन हुई थी। उन मछलियों को खाने से संक्रमित किस मछली के अंदर क्या पाया गया था? तो मरकरी का अमाउंट ज़्यादा था जिसके कारण संक्रमण हो गया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा पारद गलत है, यहाँ पे एच जी मरकरी का सिंबल होता है, इसका एटॉमिक नंबर 80 होता है और इससे पहले होता है आपको गोल्ड का एटॉमिक नंबर जिसको ऑरम कहते हैं 79 होता है, 47 पे आपको सिल्वर होता है। तो इसका राइट आंसर होगा मरकरी। इस प्रश्न का सही जवाब होगा पारद या पारा, option number three, sorry three. अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन एक पौधों के भोजन के उत्पादन के लिए आवश्यक है? ऑप्शन है ऑक्सीजन, स्टार्च, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा पौधों का भोजन किसके द्वारा प्रिपेयर होता है? तो देखिए ये पेड़ हो गया और पेड़ के अंदर आपको सनलाइट आता है, ठीक है, सनलाइट आता है, साथ में हम जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं वो और कुछ पानी वर्षा हो जाती है जिसके कारण पौधा अपना खाना बनाता है। और ये क्या बनाता है? ग्लूकोज, और साथ में ऑक्सीजन रिलीज करता है। तो ऑक्सीजन जिसको हम लोग ले लेते हैं और ग्लूकोज भी यूज़फुल होता है स्टार्च के रूप में, कंजर्व होता है ये प्लांट के अंदर। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? फोटो Synthesis process. और ये सनलाइट के साथ साथ इसमें कैटालिस्ट के रूप में क्लोरोफिल भी काम करता है। तो ये इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री सही जवाब है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन बीमारियों के कारण वायरस होता है? ऑप्शन है पीलिया, तो जॉन्डिस भी वायरल डिजीज़ है, हेपेटाइटिस का ग्रुप ए भी होता है, ग्रुप बी भी होता है, तो ये एक वायरल डिजीज़ है। इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण होता है और मम्प्स भी वायरल डिजीज़ है। वहीं पे टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज़ है और इसको किस टेस्ट के द्वारा पता लगाया जाता है? तो ये वाइडल टेस्ट के द्वारा पता लगाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा मोर देन वन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लिपस्टिक में पाया जाने वाला हानिकारक पदार्थ है। ऑप्शंस है हमारे पास सीसा, phosphorus, sulphur and monosodium glutamate. Options one इसका सही जवाब है, लिपस्टिक के अंदर लेड सीसा पाया जाता है। ऑप्शन वन। फास्फोरस एक नॉन मेटल है, सल्फर भी नॉन मेटल है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, बैगन के अनुवांशिक अभियांत्रिकी से उसकी एक नई किस्म बीटी बैगन विकसित की गई है। इसका लक्ष्य है इसे नाशजीवक सह बनाना, to make it pest resistant, इससे अधिक स्वादिष्ट और पौष्टिक बनाना। नहीं, कोई भी चीज़ डेवलप होता है हाइब्रिड वो टेस्टी नहीं होता, वो पौष्टिक नहीं होता, बस उसका अमाउंट ज़्यादा हो जाता तो ये ऑप्शन नहीं होगा। इसे जलाभाव सह बनाना, to make it water proof, ये भी गलत है। फिर आएगा आपको चौथा ऑप्शन है इसकी निधानी आयु बढ़ानी, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर वन इस प्रश्न का सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं? ऑप्शन है हमारे पास बंदर, चिता, तितली, छिपकली। तो बंदर के अंदर क्रोमोसोम प्रेजेंट है और ये लगभग आपको बंदर में कितना क्रोमोसोम होता है? बयालीस, चीता में भी बयालीस, तितली में अड़तीस, अड़तीस बट सॉरी चीता में अड़तीस होता है, रैट में बयालीस होता है, सॉरी चीता में अड़तीस और रैट में बयालीस होता है। तितली में कितना होता है पता नहीं, बट छिपकली के अंदर क्रोमोसोम नहीं होता है। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर चौथा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, पित्तपिंड कहाँ पाई जाने वाली कोशिका की संहति है? Where is the mass of cells. ये इंग्लिश में भी तो गलत ट्रांसलेट हो गया। ऑप्शन से हमारे पास मस्तिष्क, अंडाशय, वृक्क, प्लीहा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, वातोन्माद रोग हिस्टीरिया किस वर्ग में होता है? तो ये जवान महिलाओं को होता है। ऑप्शन नंबर वन सही जवाब है। और ये एक कन्वर्सन डिसऑर्डर है, कन्वर्सन डिसऑर्डर या माइंड डिसऑर्डर है, माइंड डिसऑर्डर है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन। फिर नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, सिलिकॉसिस एक, सिलिकॉसिस क्या है? ऑप्शन से हमारे पास गुर्दा संबंधी बीमारी, यकृत संबंधी बीमारी, फेफड़े संबंधित बीमारी, अव्यवस्थित तंत्रिका। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा फेफड़े संबंधित बीमारी है। जब सिलिकॉन <clears throat> शरीर के अंदर जाता है तो ये सिलिकोसिस नाम का डिजीज हो जाता है, इसको पल्मोनरी डिजीज कह सकते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number third, silica dust के कारण सिलिकोसिस होता है। अगला प्रश्न है, टिटनेस नामक रोग किस नाम से जाना जाता है? तो टिटनेस का दूसरा नाम है आपको लॉक जॉ, और ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है। किस बैक्टीरिया के कारण होता है? तो ये आपको होता है क्लोरस्टीडियम, क्लोरस्टीडियम टीटेनी। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु नहीं है? ऑप्शन से हमारे पास स्टील, स्टील मिश्र धातु है, फेरम जिसके अंदर 99 पॉइंट समथिंग, फेरम होता है, और फिर कार्बन जो कि 0.1 से लेकर 1.5% अमाउंट में प्रेजेंट होता है। फिर आपको आता है पीतल, <clears throat> पीतल के बाद आपको होता है ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज जो कि कॉपर और टीन का मिक्सचर है, और पीतल जिसको ब्रास कहेंगे, इसको ब्रास कहेंगे, ब्रास में कॉपर होता है और जिंक होता है। तो ये सही हो गया, इसका जो राइट आंसर होगा कॉपर, मीन्स चौथा ऑप्शन, सॉरी इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर चार। कॉपर एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर 29 होता है और ये एक ट्रांजिशन एलिमेंट है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत की टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है। ऑप्शन है हमारे पास नाग, अग्नि, पृथ्वी, आकाश। ऑप्शन पाँच है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा टैंक प्रतिरोधी मिसाइल नाग मिसाइल है। तो आप लोग को मज़ा आ रहा है इन क्वेश्चंस को करके, तो हमारे इस यूट्यूब चैनल PathaksAdda को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि क्वेश्चंस को आ, बनाने में बहुत मेहनत लगता है और इसको रिकॉर्ड करके फिर आपके लिए अपलोड किया जाता है, तो काफ़ी टाइम का इसमें इन्वेस्टमेंट किया जाता है हमारे द्वारा। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए और पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? ऑप्शन है हमारे पास भारत, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा भारत का संविधान सबसे बड़ा संविधान है और ये लिखित संविधान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिलती है? ऑप्शंस हैं हमारे पास अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 14, फिर आता अनुच्छेद 16 और पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 19। प्रेस की स्वतंत्र स्वतंत्रता या बोलने की आज़ादी आर्टिकल 19 में है। वहीं पे आर्टिकल 21 जीवन जीने और निजी स्वतंत्रता का अधिकार जो इसके अंदर दे रखा है। फिर आर्टिकल 14 में इक्वलिटी बिफोर लॉ है, इक्वलिटी आर्टिकल 14 इक्वलिटी बिफोर लॉ, और 16 में आपको रिजर्वेशन का जिक्र किया गया है। 16 में equal opportunity to all in employment sector. तो ये क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे। लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है। तो अधिकतम संख्या जो होगी इसकी कितनी हो सकती है? 550। देखिए वैसे तो सांसद के अंदर टोटल जो सीट का वो बंटवारा किया गया था पाँच सौ बावन। अब पाँच सौ बावन में देखते हैं कैसे कैसे है। स्टेट्स के अंदर ये टोटल जो सीट्स का नंबर है वो 530 है और यूनियन टेरिटरी में ये आपको 20 दे रखा है और दो राष्ट्रपति के द्वारा इसको आ, शामिल किया जा सकता है किसी भी एंग्लो इंडियन मेंबर को। तो इसका जो टोटल नंबर हो जाएगा 550, ऑप्शन नंबर चार। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन है हमारे पास राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विधि मंत्री, राष्ट्रपति। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर राज्यपाल, ऑप्शन नंबर वन सही जवाब है। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा ही की जाती है। अगला प्रश्न देखेंगे, मंडल आयोग रिपोर्ट किससे संबंधित है?
अन्य पिछड़ा वर्ग से, अनुसूचित जनजाति से, अल्पसंख्यक से, अनुसूचित जन जातियों से। फिर आता है पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो मंडल कमीशन आपको नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी नाइन में जनता पार्टी गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया था और इसके जो अध्यक्ष थे वो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे, बीपी मंडल। और ये अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आयोग का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के महान्यायवादी को कहाँ पर सुनवाई करने का अधिकार है? ऑप्शंस है उच्च न्यायालय, कोई भी उच्च न्यायालय, कोई भी सेशन न्यायालय, भारत का कोई भी विधि न्यायालय। चौथा ऑप्शन इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, टाइम बहुत हो गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत में कानूनों को बनाता है? ऑप्शन है हमारे पास राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद, उच्चतम न्यायालय और उच्चतम उच्च न्यायालय। ये तो रक्षा करता है, तो दूसरा ऑप्शन तो होने से रहा। फिर आता तीसरा ऑप्शन राष्ट्रपति और सांसद के दोनों सदन, तो ये इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? ऑप्शन है हमारे पास परिसंघ, फिर आता एकात्मक, राज्यों का संघ, संघीय। पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, भारत एक राज्यों का संघ है, यूनियन ऑफ स्टेट है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत को कल्याणकारी राज्य घोषित करने से संबंधित है? तो कल्याणकारी राज्य घोषित ये पार्ट फोर में है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, जिसको हम कहते हैं DPSP, directive principle of state policy, जिसको हिंदी में कहेंगे राज्य के नीति निर्देशक तत्व। पार्ट फोर में दे रखा है और इसका जो आर्टिकल होता है छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, तो आर्टिकल थर्टी नाइन इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दूसरा। वहीं पे आर्टिकल नाइन्टी नाइन में ये शपथ जो लेते हैं सांसद उनके बारे में है। फिर आर्टिकल फिफ्टी नाइन में प्रेसिडेंट जो होते हैं वो किसी भी पार्लियामेंट या लेजिस्लेटर के मेंबर नहीं हो सकते हैं, इसके बारे में है। फिर आर्टिकल फोर कहता, ऑप्शन फोर में आर्टिकल सिक्सटी नाइन है और इसमें उपराष्ट्रपति के शपथ ग्रहण के बारे में दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से संबंधित चुनाव विवादों का निपटारा करने का अधिकार उच्चतम न्यायालय का है। इसका यह उसका डैश क्या है? ऑप्शन वन मौलिक अधिकार, फिर पुनर्वादित अधिकार, परामर्शवादी परामर्शी अधिकार, बहुमुखी अधिकार। तो ये उसका फंडामेंटल राइट है। ऑप्शन नंबर वन सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न है, भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है। ऑप्शन है हमारे पास जिला पंचायत, नगर पंचायत, ग्राम सभा, क्षेत्र पंचायत। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ग्राम सभा, ऑप्शन नंबर थर्ड। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन की शक्ति किसे प्राप्त है? ऑप्शन से हमारे पास उच्चतम न्यायालय को, सांसद को, मंत्री परिषद को, प्रधानमंत्री को और पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो ये सांसद के अंदर ही पावर है कि ऑल इंडिया सर्विस जो है उसको वो क्रिएट कर सकता है या इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट ला सकता है। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से किस समिति की रिपोर्ट में लोकपाल और लोकायुक्त संस्थाओं की स्थापना की सिफारिश की गई थी? ऑप्शन से हमारे पास प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग, फिर आता है गोरावाला रिपोर्ट, अशोक मेहता समिति, द एपलवी रिपोर्ट। तो अशोक मेहता समिति तो पंचायती राज से रिलेटेड है और इन्होंने टू टायर सिस्टम दिया था पंचायती राज के अंदर। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन, ये प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग जो कि 1977 में लाया गया था और इसके जो हेड थे मोरारजी देसाई, उस वक्त के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। और थ्री टायर सिस्टम पंचायती राज के अंदर कौन लाया था? तो ये बलवंत राय मेहता ने लाया था, जिनको पंचायती राज का जनक भी कहा जाता है। और इनसे रिलेटेड एक और चीज़, पंचायती राज सिस्टम सबसे पहले किस स्टेट के अंदर लागू किया गया था? तो ये राजस्थान के अंदर शुरू किया गया था। फिर आता है आपको चौंसठवां प्रश्न देखेंगे, संसद में पहला लोकसभा विधेयक कब रखा गया था? ऑप्शन से हमारे पास उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ नब्बे। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सांसद सांसदों सांसदों की योग्यता, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया कि योग्यता संबंधी विवाद पर निर्णय कौन देता है? ऑप्शन से हमारे पास राष्ट्रपति, संबंधित सदन, निर्वाचित आयोग, निर्वाचन आयोग के परामर्शी, राष्ट्रपति। ऑप्शन चार इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे।
और इलेक्शन कमीशन किस आर्टिकल में है? तो ये 324 आर्टिकल में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको वास्तविक मजदूरी का प्रमुख निर्धारक कहा जाता है? ऑप्शन है अतिरिक्त आमदनी, कार्य की प्रगति, पदोन्नति की संभावना, मुद्रा का क्रय शक्ति। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा चौथा ऑप्शन, मुद्रा का क्रय शक्ति। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसको राष्ट्रीय ऋण नहीं माना जाता है? ऑप्शन है हमारे पास राष्ट्रीय बचत पत्र, दीर्घ विधि पॉलिसी, बीमा पॉलिसी, चौथा ऑप्शन है भविष्य निधि, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका जो सही जवाब होगा बीमा पॉलिसी को राष्ट्रीय ऋण नहीं माना जाता है। और देखिए ये जो ऋण होता है ना वो दो तीन तरह का होता है। ये जो ऋण राष्ट्रीय ऋण होता है ये तीन तरह का होता है। सबसे पहले वाले को कहते हैं फ्लोटिंग ऋण, दूसरे को कहते हैं फंडेड और तीसरे को कहते हैं अनफंडेड। फ्लोटिंग किसको कहते हैं? जो कि शॉर्ट टर्म के लिए होता है। फंडेड किसको कहते हैं? जो शॉर्ट टर्म के लिए होता है और बाद में चल के वो लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और अनफोल्डेड का जो एग्जाम्पल हो जाएगा राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र, बचत बॉन्ड और विदेशी मुद्रा में चुकौती, ये अनफंडेड हो गया। और फंडेड का एग्जाम्पल अभी नहीं बता सकते। फिर शॉर्ट टर्म का जो होता है फ्लोटिंग डेप्ट, फ्लोटिंग ऋण जो होता है वो राजकोषीय बिल होता है और केंद्रीय विकास आधार जो होता है वो होता है। बैंकों से जो उधार लिया जाता है, केंद्रीय बैंक से उधार जो लेते हैं उसको फ्लोटिंग डेप्ट का पार्ट कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अड़सठवां प्रश्न है, भारतीय स्टॉक बाजार का विनियमन और पर्यवेक्षण किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन है हमारे पास आरबीआई के द्वारा, ये तो मनी रेगुलेटर है तो ये नहीं होगा। फिर यूटीआई के द्वारा, आईसीआईसीआई के द्वारा, सेबी के द्वारा। तो ये सेबी, ये मनी, ये रेगुलेटर है कैपिटल मार्केट का और इसके अध्यक्ष हैं अजय अजय त्यागी। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, विदेश में वस्तुएँ घरेलू विक्रय दाम से कम दाम पर बेचने को कहते हैं कूटनीति, भेदभाव, बांटना, दोहरे दाम। पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा डंपिंग, तीसरा ऑप्शन।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसने कहा था अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? तो ये कहा गया था आपको एडम स्मिथ के द्वारा, जिनको फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है? ऑप्शन है हमारे पास Karnataka bank, Vijaya bank, Nainital bank, federal bank. तो इस ऑप्शंस में तो कोई नहीं होगा क्योंकि अब विजया बैंक तो है ही नहीं, बट उस वक्त में जो ये क्वेश्चन पूछा गया था तो इसका राइट आंसर होता विजया बैंक। अब विजया बैंक किसका पार्ट हो गया? तो ये बैंक ऑफ बड़ौदा का पार्ट हो गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है बहत्तरवां, कृषि उत्पादों की आपूर्ति प्रायः क्या होती है? लोचदार होती है, बेलोच बेलोच होती है, पूर्ण लोचदार होती है, पूर्ण बेलोच होती है। तो इसका राइट आंसर होगा option number second. Next question देखेंगे, ऐसी अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं जिसका शेष विश्व से कोई संबंध नहीं हो? ऑप्शन है हमारे पास समाजवादी अर्थ अर्थव्यवस्था, समृद्ध या बंद अर्थव्यवस्था, फिर मुक्त अर्थव्यवस्था, मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो भारत के अंदर तो आपको मिश्रित अर्थव्यवस्था है और इस प्रश्न का आंसर होगा दूसरा, बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं। नेक्स्ट आता है, एकाधिकार किसके आधार पर मूल्य विभेदन का आश्रय होता है? ऑप्शन है हमारे पास मांग का नियम, पूर्ति का नियम, पूर्ति लोच, फिर आता है चौथा ऑप्शन मांग लोध, पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका जो राइट आंसर होगा मांग लोध, option number third. Next question देखेंगे, सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश को कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन है उदारीकरण, वैश्वीकरण, औद्योगिकरण, निजीकरण। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका जो राइट आंसर होगा, सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश जब होगी तो उसको हम निजीकरण कहेंगे। ऑप्शन नंबर फोर इस प्रश्न का सही जवाब है। और लगभग एक घंटा दस मिनट हो गया, तो आज नहीं हो पाएगा आगे का क्वेश्चन क्योंकि वीडियो लोड करने में दिक्कत हो जाता है, तो इसको मैं अगले पार्ट में आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा। तो तब तक के लिए इतने ही क्वेश्चन के साथ आज इसको सॉल्व कीजिए। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, और क्लासेस पसंद आ रहे हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहिए। धन्यवाद, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए Pathak's Adda यूट्यूब चैनल के साथ।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.